हालो फ्रेंट्स हम हमारे बेस कीजन रेसीपी में आपका स्वागत करते हैं आज हम आपके लिए लाहे बटर नान और इस्टेंट बनने वाली पनीर बटर मसाला की सबजी नान बनाएंगे हम भी बिना बेकिंग पावडर बिना सुड़ा बिना दही के सूपर सॉफ्ट होटल और रेस्टूरेंट जैसे ही नान बनका तैयार होंगे इसी के साथ हम बनाएंगे इस्टेंट पनीर बटर मसाला की सबजी चलिए अब हम चटपड से वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम बनाएंगे नान नान के लिए लगाना है डो एक बड़ा बाओ लेले इसके के अन्हें ंंदर 3ती स्पवे डाले देसी के आप चाहे तो तेल बी डाल सकते हम और इसके अंदर डालेंगे वंती स्पून कासूरी मेथी तो टेबलिस पुन मील्क पाउडर और «Blackした विह पाउडर को सब्सक्राइं», भी पार मीदा भी ले सकते हैं इसे अब जरूरा यह पूद के अनुसाल सरे नमक गण होंगे एक कप गुंगुना दूद ले ले और देखिए दूद को हमने डाल दिया लेकिन अभी हमारा दोबन कर तयार नहीं है इसी के साथ एक कप गुंगुना पानी डालेंगे आदा किलो में दे के लिए दो कप का मेजरमेंट बिल्कुल परफेक्ट है एक कप दूद और एक यह देख सकते हैं कितना अच्छे से हमारा डो बनकर तयारे डो हमें सॉफ्ट ही चाहिए और हमें इसे डखकर रख दूँगे एक कप पानी लगा और एक कप दूद लिया अब हम बनाते इंस्टेंट ग्रेवी एक कड़ाई को मैंने गेस के उपर रखा इसके अंदर डाला ह तेल जब गरम हो जाएगा तो हम साबुत मसालों को डाल देंगे जब यह चटकने लगेंगे तब हम इसके अंदर डालेंगे एक बड़े साइज की पीसीवी प्याज प्याज हमें पीसकर ही डालनी है और प्याज को हम देड मिनाट बूनेंगे बहुत जादा डाक नहीं करन टू टेबल स्पून में डाला है अधक लसुन का पेश्टन और इसे हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे टमाटर प्याज और मसाला पक जाए अब हम डालेंगे इसके अंदर सुखे मसाले इसका फ्लेम मिडियम कर दें देड चमच में डाला है देड टी और ममें इसे दो से मिनट तक भुनेंगे दो मिनट हो चूखे अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पाणी डाल देंगे पानी डालने के बाद इससे अच्छे से मिक्स कर दे और इसे तीन-구+. के लिए cover करका रख दे तीन चार मिनट हो चुके हैं यह देखिए किती बड़िया gravy बनकर तयार हुए और कितना बड़िया color आये अभी दों में कुछ masala डालना और बाकी हैं और इसे अच्छे से मिस्क करेंगे देख सकते हैं कितनी अच्छे से gravy बनी है आप इसके अंदर डाल रहे हैं हम half teaspoon गरम मसाला और two double spoon डाल रहे हैं मलाई मलाई डालने के बाद देखिए ग्रेवी का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है जैसे कि आप अक्सर बाहर होटल में खाते हैं और थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे हम अच्छे से करेंगे mix ताकि गरम मसाला पक जाए और देख सकते हैं कि कितना बड़िया सा कलर आया और हमारी ग्रेवी बनका तयार है तो तीन मिलेट उसके बाद मलाई डालने बाद भूल ले और इसे गेस बन कर दे और इसे एक बावल में निकाल लिया है यह इस ग्रेवी को आप श्टोर करकर भी एक म अब हम इसे करेंगे फ्राइब टू टेबल स्पून डाला है मैंने बटर और वन टीस्पून डाली हमेने कश्मीर कसूरी मेथी और अब डालेंगे हम पनीर के अंदर फीका पन नहीं लगेगा इसके लिए हम डालेंगे कुछ मसाले पहले हम इन सब को अच्छे से कसूरी ईसकी थाय बनेतज चक्यों को आँमोड से पनीर के सबजी बनकर तैयार होती है और थोड़ा सा डालेंगे नमक नमक देखकर ही डाले क्योंकि हमने ग्रेवी के अंदर भी नमक डाला है और इसे अच्छे से फ्राइ कर लें दो मिनेट तक पनीर को फ्राइ करना है थाकि इसके उपर के लिए थोड़ी क्रिस्पी हो जाए और अब हम पनीर फ्राइ हो चुके अब हम इसके अंदर डालेंगे कड़ी के लिये मिक्स से ऑंड कर चे को दाल डाल निया मज़े दर रेसीपि और इस तरह से हमारी हमारी पनीर की पञेड़ी की कितनी बढ़िया बनकर तयार हुई अब हम इसके अंदर डालेंगे हाफ कप पानी ग्रेवी आप जिस तरह से पसंद कर सकते हैं अपने उसे साफ साफ पानी डालें पानी डालने के बाद मैंने से तीन-चार मिनट के लिए कवर कर दिया था और ये देखें कि हमारी सबजी बनक मसाला बनकर तयार हुआ है लग रहा है जैसा कि आप होटल या रेश्टरेंट में जाकर खाते हों अब आपको कही जाने के जरुवत नी चलिए अब हम इसके लिए बनाते हैं फटाफर से नान ये देखिए डो हो गया तया अब मैंसे एक बार और मसल मसल कर चिकना कर लोंग आठ नान बनकर तयार होंगे ईस तरह से मैंने अम्यने तयार कर लिए अब में लुगी एक चकला और लोय के उपड़ लगाएंगे हम सुखा आटा और इसे हम अब बेलेंगे इस तरह से आप इसे बेले में ओवल से अपमे नान बना रही हूं यह देख सकते कितनी आसानी से बेल लिया मैंनी और अब हम इसके उपर लगाएंगे पानी पानी इसलिए लगाते हैं ताकि नान तवे पर चिपक जाए और यह नान निकल जाएगा और इस तरह से अप सरका सरका के गेश के ऊपर हाई फिलेंपर इसे कर लिए देखिए नान हमारा बन चुका है और मैं यह इस तरह से निकाल लोंगी देखिए बना है ना बिल्कुल जैसा कि आप होटल में खाते हैं और आप में लगा रही हूं नान के बटर नान तो बनता ही इस तरह से में बाकि के सारे नान तयार कर लूगे बिल्कुल रचान जालीदार यरो सौरे वे बाकिंटम रमारे त 對 Cantonese चाहर है uक्रूट जान तरह से सारे नान बना कर रेख लूगे इस तरह से न मैं सारे नान और देखिए पनीर बटर मसाला और हमारा सौफ बटर नान बनकर तयार है ना बिलकुल कमाल की रेसीपी बिलकुल लग रही ना जैसा कि आप होटल में खाते हों ये देखिए हमारी पनीर बटर मसाला घर पर बनकर तयार है ना बिलकुल आसान रेसीपी इस तरह से आप पनीर नान जरूर बनाए और आपको जब बनाए तो मेरा यी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें और साथी बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि मेरी मज़िदार से आने वाली रे CP के साथ नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई